नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel स्वप्न ज्ञान में। आज हम बात करने वाले हैं हरतालिका तीज के बारे में। हरतालिका तीज एक ऐसा पर्व है जिस दिन सुहागन औरतें एवं कुंवारी कन्याएं व्रत रखती है और भगवान शिव और पार्वती जी की आराधना करती है। आज हम जानेंगे हरतालिका तीज इस साल 2020 को किस दिन पड़ रही है, क्या तिथि है हरतालिका तीज की, और हम जानेंगे हरतालिका तीज का शुभ मुहूर्त क्या है, किस समय हमें पूजा करना चाहिए जिससे वह एकदम शुभ हो और हमें फल मिले। और ये हम यह भी जानेंगे कि हरतालिका तीज की पूजा विधि क्या है। तो चलिए हम अपने विषय की ओर बढ़ते हैं। हरतालिका तीज भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की तिथि को मनाई जाती है। इस साल 2020 को हरतालिका तीज 21 अगस्त को पड़ रही है, यानी कि 21 अगस्त को। शास्त्रों के अनुसार हरतालिका तीज को सबसे बड़ी तीज माना जाता है। हरतालिका तीज से पहले हरियाली और कजरी तीज मनाई जाती है। शास्त्रों के अनुसार इस व्रत को रखने से अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। यह एक ऐसा व्रत है जिसे सुहागिने के अलावा कुंवारी कन्याएं भी रखती है। हरतालिका तीज में भगवान शिव और माता पार्वती की विधि विधान से पूजा की जाती है और बहुत ही धूमधाम से इस पर्व को मनाया जाता है। अब हम जानेंगे कि पूजा की विधि, पूजा किस समय करना चाहिए, क्या शुभ मुहूर्त है पूजा करने का। तो हरतालिका तीज का शुभ मुहूर्त सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर तीस मिनट तक रहेगा और फिर दूसरा शुभ मुहूर्त रात को पड़ेगा, या रात को शाम को छः बजकर चौवन मिनट से रात को नौ बजकर छः मिनट तक रहेगा। इस बीच पूजा करना बहुत ही शुभ रहेगा। आप इसी बीच हरतालिका तीज की पूजा करिएगा, यह बहुत ही शुभ मुहूर्त है। अब चलिए हम जानते हैं हरतालिका तीज की पूजा विधि क्या है। जैसा कि हम जानते हैं, हरतालिका तीज के दिन हम भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करते हैं, पर कोई भी पूजा बिना श्री गणेश भगवान की पूजा किए आरंभ नहीं होती। हरतालिका तीज में श्री गणेश, भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की जाती है। सबसे पहले मिट्टी से तीनों की प्रतिमाएं बनाएं, भगवान श्री गणेश, भगवान शिव और माता पार्वती की, और भगवान गणेश को तिलक करके दूर्वा अर्पित करें। दूर्वा यानी दूर्वा घास। इसके बाद भगवान शिव को फूल, बेलपत्र, शमी पत्र अर्पित करें और माता पार्वती को श्रृंगार का सामान अर्पित करें। फिर सभी देवताओं यानी तीनों देवताओं को, गणेश भगवान, शिव भगवान और माता पार्वती को वस्त्र अर्पित करें। वस्त्र यानी कपड़े अर्पित करें। इसके बाद हरतालिका तीज की व्रत कथा सुने या उसे पढ़ ले।
इसके बाद श्री गणेश की आरती करें और भगवान शिव, माता पार्वती की आरती उतारने के बाद तीनों देवताओं को भोग लगा दीजिए। बस इतनी ही आसान सी विधि है, इसी विधि से आप पूजा करिएगा। आप सभी को हरतालिका तीज की ढेरों शुभकामनाएं। हम हरतालिका तीज की कथा की भी वीडियो डालेंगे, आप ज़रूर सुनिएगा। आप उससे जाके कथा सुन सकते हैं हरतालिका तीज की। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा आपको किस विषय पर वीडियो चाहिए, हम ज़रूर बनाएंगे। धन्यवाद।